बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, how are you all? I hope कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, अपना बहुत सा ख्याल भी रखते होंगे। Students, now we are going to do maths, so hurriedly open your books and come to page number 17। कल हमने पढ़े थे Maths के रूल जो यूजिंग फोर ऑपरेशन थे। मेजर ऑपरेशन आपके फोर कौन से हैं? Plus, minus, divide and multiplication. अभी हम रूल टू पढ़ने जा रहे हैं। इसमें आपने एक वर्ड याद करना है। वर्ड है आपका डी मैस, एम ए एस। इसको यूजुअली बड़ा ही लिखते हैं, सब कैपिटल ही लिखते हैं, क्योंकि ये हम कहते हैं एब्रीविएशन, ये एब्रीविएशन है। डी से बनता है आपका डिवीजन, एम से बनता है आपका मल्टीप्लाई, ए से बनती है आपकी एडिशन, एस से बनती है आपकी सब्ट्रैक्शन। आपने क्या याद करना है? डी मैथ्स रूल करना है याद। आपके पास कोई भी आ जाए टास्क आ जाए कि आपके पास है three multiply four minus two multiply, sorry यहाँ पे plus plus nine division three, three plus multiply by four minus two plus nine divided by three. और ये तो आपको नज़र ही नहीं आ रहा, ठीक है। ये देखें, three multiply by four minus two plus nine divided by three. हमें कुछ नहीं पता कि हमने पहले मल्टीप्लाई करना है, माइनस करना है, प्लस करना है या डिवाइड करना है। जब हमने याद किया होगा रूल डी मैथ्स, जब डी मैथ्स हमने रूल याद किया, इसका मतलब सबसे पहले हमने डिवीजन करनी है। नाइन मल्टीप्लाई बाई थ्री क्या आ जाता है आंसर? थ्री, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है जी, multiply, three multiply by four twelve. उसके बाद आती है आपकी एडिशन, ठीक है। इन दोनों का आंसर थ्री आ गया था, प्लस टू और माइनस ये लिख लिया, ठीक है। उसके बाद एडिशन जब करेंगे, twelve minus two plus three five, और ट्वेल्व माइनस सेवन फाइव किए तो seven answer. D maths, division, multiplication, addition and subtraction. ये देखें, ये आज आपने रूल याद भी करना है। रूल टू है आपका, when there are two multiply with plus और माइनस और माइनस विद प्लस और माइनस, ठीक है, और more than two operation, then we use D maths rule. Two रो होते हैं तो हमने जस्ट सिंपल वाला करना है आपने कि जो फर्स्ट पे आ रहा है उसको आप कर दें और जो सेकंड में आ रहा है उसको छोड़ दें। लेकिन जब टू से ज़्यादा हो जाते हैं तो हम ये डी मैथ्स रूल यूज़ करते हैं। वेयर डी मैथ्स में डी कौन है, मैंने पहले भी आपको बताया, is use for division, M is for multiplication, A is for addition, S is for subtraction. ये नीचे क्वेश्चन है, ठीक है। ये देखें, बुक वाले ने सोल्यूशन भी आपको दिया है, लेकिन जो नेक्स्ट है वो अब सोल्यूशन नहीं होगा। इसी को देख के आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है रफ नोटबुक्स पे, और आपने मुझे फॉरवर्ड भी करनी है। अगेन हम देख लेते हैं, Ten plus nine multiply by five, D maths लिख लें आप साथ ही, डी मैथ्स। सबसे पहले क्या आ रहा है, डिवीजन तो इसमें नहीं है, मल्टीप्लिकेशन तो हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, nine plus sorry nine multiply by five forty five, और एंड में जाएगा आपका एडिशन, फोर्टी फाइव में फिफ्टी प्लस कर दीजिए, टेन तो फिफ्टी फाइव बन गया। अब देखें माइनस ये सबसे पहले डिवीजन में आता है, डी मैथ्स में आता है डिवीजन, तो डिवीजन आप करें इलेवन को फिफ्टी फाइव में डिवाइड करें तो फाइव बन जाएगा आंसर, तो सिक्स में से फाइव माइनस किए तो वन। इसी तरह आप ये भी करेंगे, लास्ट वाला मैं करवा देती हूँ, ये थोड़ा सा लेंथी है, ठीक है। ये नोटबुक, यस, हम यहाँ से अगर देखेंगे तो शायद उसका हमें क्लियर नहीं होता। ये देखें ट्वेल्व, आप खुद से करेंगे ना तो आपको ज़्यादा इजी रहेगा। Twelve plus eight multiply by two minus six divided by two, ये देखें जी, हमने साथ ही इधर लिख लेना है डी मैथ्स। डिवीजन कहाँ की चलेगी जी, सिक्स डिवाइडेड बाय टू, क्या आंसर आ जाएगा थ्री, मल्टीप्लाई कर लें जी, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन है ना, टू मल्टीप्लाई बाई, ये माइनस का साइन आ गया साथ ही, two multiply by eight, two eight are sixteen और प्लस ट्वेल्व ऐसे ही नीचे आ गया, ठीक है। अब क्या करना है, हमने प्लस करना है, ट्वेल्व सिक्सटीन में प्लस किए तो क्या आ जाएगा सिक्स और two eight, one one two twenty eight minus three किए तो क्या आंसर आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव। क्या आंसर है जी आपका ट्वेंटी फाइव, ठीक है। आपने ऐसे ही करना है कि जो पोर्शन पहले आ रहा है, पहले डी मैथ्स है तो पहले उसको जैसे उन्होंने अंडरलाइन करके बता दिया है कि पहले इसको करेंगे, फिर आपने मल्टीप्लिकेशन करनी है, फिर एंड में आपने करके एडिशन के बाद एंड में आपने क्या करना है, डिवाइड सब्ट्रैक्शन करनी है। यही आज आपका होम टास्क है कि आपने जस्ट एक रूल याद करना है डी मैथ्स, तो इंशाअल्लाह ताला देखना आपके नेक्स्ट तक आपको यही काम आता रहेगा जब तक Maths एंड नहीं होता, या जैसा समझे ज़िंदगी नहीं एंड होती, हमारा ये डी मैथ्स रूल चलता रहता है आपका, ठीक है। तो आज आपने कौन सा याद करना है रूल, डी मैथ्स। तो I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो इंशाल्लाह see next video, stay home stay safe, अल्लाह हाफिज़।